हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं The Wasteland a poem by TS Eliot. तो फ्रेंड्स, इस पोएम का जो लास्ट सेक्शन है What the Thunder सेड, उसकी जो अंतिम लाइन है यानी ओवरऑल पोएम की जो लास्ट लाइंस हैं उनको हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं और आज के लेक्चर के बाद ये हमारी जो The Wasteland है ये कंप्लीट हो जाएगी। तो चलिए friends, without wasting any time let's start. देखिए टायरेसिस क्या कहते हैं कि in this decayed hole among the mountains, कि जो माउंटेन्स हैं पर्वतों के मध्य एक डिकेड होल, डिकेड कहते हैं नष्ट हुआ और होल होता है कोई छेद, लेकिन यहाँ छेद से मतलब है एक घाटी, एक नष्ट हुई घाटी पर्वतों के मध्य टायरेसिस को दिखाई देती है। In the faint moonlight the grass is singing, और फेंट मूनलाइट में यानी धुंधली चांदनी के प्रकाश से वो जो घाटी है वो प्रकाशित है। द ग्रास इज सिंगिंग, और घास गा रही है, यानी जो घास है, घास की जो हवा के चलने के कारण जो सरसराहट का एक म्यूजिक है, एक संगीत है, वो निकल रहा है। और कहाँ की घास है? Over the tumbled grave. Tumbled means टूटी फूटी, जो उल्टी पुल्टी कब्र है उनके ऊपर जो घास लगी हुई है उस घास पर जब हवा चल रही है तो वो घास एक संगीत उत्पन्न कर रही है। Clear friends? About the chapel there is the empty chapel, only the wind's home. और चैपल, चैपल कहते हैं एक छोटा गिरजाघर। क्लियर कि यहाँ पर जो घाटी एक दिखाई देती है पर्वतों के मध्य, नष्ट हुई घाटी है, धुंधली चांदनी से वो प्रकाशित है और उन उल्टी पुल्टी कब्रों के ऊपर एक छोटा गिरजाघर ऑथर को नजर आता है। और ऑथर के रूप में किसको नजर आता है? टायरियसिस को नजर आता है। क्लियर फ्रेंड्स? एक चैपल, और उस चैपल में ये तो बात हो गई है कि जो हवा के चलने के कारण जो सरसराहट का संगीत है वो निकल रहा है। क्लियर? और चैपल कैसा है? There is the empty chapel, ये केवल और केवल खाली एक गिरजाघर है। ओनली द विंड्स होम, और यहाँ कोई नहीं है, केवल हवा का घर है। ऐसा लगता है केवल हवा का घर है, ये चैपल है। It has no windows and door swing, इसमें कोई भी खिड़की नहीं है, इसका दरवाज़ा स्विंग करता है, इसका दरवाज़ा झूलने लगता है। कब झूलने लगता है? जब उस पर हवा का झोंका आता है, दरवाज़ा झूलने लगता है। Dry bones can harm no one, और कितनी प्यारी लाइन है कि जो ड्राई बोन्स होती हैं वो किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती, यानी मृत लोगों की जो इधर उधर बिखरी हुई हड्डियां हैं वो किसी भी इंसान को भयभीत नहीं कर सकती। क्यों नहीं कर सकती? क्योंकि यहाँ कोई मानव है ही नहीं।
Only a cock stood on the roof tree. केवल जो रूफ ट्री है, यानी जो वो चैपल है, चैपल का जो रिज पोल है, जो छत है, छत के ऊपर वाले हिस्से में क्या दिखाई देता है? एक कॉक, एक मुर्गा बैठा हुआ दिखाई देता है। और क्या कहता है? कोकोरिको कोकोरिको। एक मुर्गा आवाज लगा रहा है, बांग देता है, कोकोरिको कोकोरिको। और तभी in a flash of lightning then a damp gust bringing rain. और तभी आकाश में फ्लैशिंग होती है, लाइटिंग होती है, आकाश में बिजली चमकती है और फिर एक डैम्प गस्ट यानी एक नम हवा का झोंका आता है और अपने साथ बारिश भी लाता है। और उस बंजर देश में क्या होने लगता है फ्रेंड्स? बारिश होने लगती है। क्लियर हुआ स्टेंजा? चलिए आगे बढ़ जाते हैं। Ganga was sunken and the limp leaves waited for rain, while the black clouds gathered far distant over Himwant. देखिए नाम आया हिमवंत। हिमवंत क्या है? हिमवंत है हिमालय। कि हिमालय पर क्या था? बारिश आ रही है, ऑथर ने यहाँ जिक्र कर दिया। गंगा वॉज संकन, संकन कहते हैं ड्राई, कि जो गंगा है वो सूखी थी। यानी टाइरेसिस आगे कह रहे हैं कि एक बार जो गंगा है वो सूखे का कारण उसका जो जल स्तर था बिल्कुल नीचे चला गया था। And limp leaves waited for rain. देखिए यहाँ एक वर्ड यूज किया है लिम्प। लिम्प का मतलब है ढीला ढाला सा, एकदम फ्लैसिड। क्लियर? यानी जो सूखी है, ढीली ढाली सी पत्तियां हैं पेड़ों की, पेड़ों की पत्तियां हैं, जब मुरझाकर झूल जाती हैं तो लिम्प हो जाती हैं, लंगड़ा हो जाती हैं। क्लियर? लिम्प का मतलब लंगड़ा के चलना भी होता है फ्रेंड्स। तो वो जो सूखी पत्तियां हैं, वेटेड फॉर रेन, उन्होंने वर्षा के लिए वेट किया, वो वर्षा की इच्छा कर रही थी। While the black clouds gathered far distant over Himwant, जबकि जो काले बादल हैं वो हिमालय पर्वत पर किसी ऐसे स्थल पर एकत्रित हो रहे थे जो कहीं ऋषि मुनियों के आश्रम से काफ़ी दूर था। The jungle crouched, hummed in silence, then spoke the thunder. और जंगल क्राउड, क्राउच्ड, देखिए जंगल का मतलब है कि जो जंगली जानवर हैं, यानी जो जंगली जानवर हैं वो चुपचाप इंतजार कर रहे थे बैठे हुए, साइलेंस में, वो साइलेंस में चुपचाप बैठे हुए क्या कर रहे थे? इंतजार कर रहे थे। यानी जंगली जो जीव है वो चुपचाप मूक भाव से कमर झुकाए हुए वो इंतजार कर रहे थे। Then spoke the thunder, तभी बादलों की गड़गड़ाहट हुई। और क्या गड़गड़ाहट हुई? क्या वहां से आवाज आई? The दा दा दा, क्लियर? ये बताया था मैंने सबसे स्टार्टिंग में कि ये व्हाट द थंडर सेड ये क्या है, कहाँ से आया, किस उपनिषद से आया। तो टायरेसियस क्या कहता है कि दा, और दा का पहले दा का मतलब है दत्ता यानी दत्त, और दत्त का मतलब है दिया हुआ दान, यानी इस दत्त का मतलब है दानशीलता। क्लियर फ्रेंड्स? What have we given, हमने क्या दिया है, हम क्या दे चुके हैं, क्या हमने दान दिया है। My friend blood shaking my heart, और संबोधित करते हुए अपनी कल्पना में जो भौतिकवादी उसका एक पुरुष है, जो भौतिकवादी छवि है, उसको संबोधित करते हुए वो कहता है कि मेरे मित्र, ब्लड शेकिंग माय हार्ट, कि जो मेरा हृदय है वो कूद रहा है, मेरे हृदय की धड़कन तेज हो रही है। The awful daring of a moment surrender which an age of prudence can never retract. और कहता है कि अपने मन से पूछ कर देखो कि मेरे मित्र, अपने मन से पूछ कर देखें कि भला उन्होंने जीवन में क्या दानशीलता दिखलाई है, क्या आपने दिया है इस जीवन में। और तभी उसे कहते हुए एक शर्म महसूस होती है कि उन्होंने भौतिकवाद के कारण कोई भी दानशीलता नहीं दिखाई है, दानशीलता नहीं दिखाई है। हम तो केवल एक सरेंडर हमने किया है, हमने तो केवल, हम तो नतमस्तक हुए हैं, हमने कोई दानशीलता नहीं दिखाई, हमने तो केवल जो वासना थी, वासना के क्षण में आत्मसमर्पण हमने किया है। क्लियर? जहां हमारी जो सतर्कता है, यानी प्रूडेंस है हमारा, हमारी जो सतर्कता है, हमारी सतर्कता का युग भी हमें वापस नहीं ले जा सकता है। क्लियर है लाइन फ्रेंड्स? रिट्रीट कहते हैं वापस ले जाना। By this and this only we have existed which is not to be found in our obituaries. और जो हमने काम किए हैं, वास्तव में जो वासनापूर्ण ये काम हमने किए हैं और ये हमारे अस्तित्व को चिन्हित करते हैं, और हमारी जो ऑबिचुरीज हैं, ऑबिचुरीज कहते हैं जो हमारे मृत्यु लेख है। जब कोई व्यक्ति मर जाता है तो एक मृत्यु लेख पेपर में छपता है जिसको कहते हैं ऑबिचुरी। या उदारशीलता से जुड़ी यादों में हमारे जो वकील है, क्लियर, सॉलिसिटर, देखिए लीन कह रहा, लीन सॉलिसिटर, लीन कह रहा स्टूडियस, कि हमारे जो वकील हैं, वकीलों द्वारा जो हमारी बंद वसीयतें हैं, उनमें नहीं पाई जाएंगी। यानी हमने कोई काम यहाँ नहीं किया है, हमारे जो वासनापूर्ण काम है और ये हमारे अस्तित्व को चिन्हित करते हैं, हालांकि हमारे मृत्यु लोक लेखों में या उदारता से जुड़ी यादों में या हमारे वकीलों द्वारा बंद हमारी वसीयत में नहीं पाए जाएंगे। क्लियर? बल्कि इन आर एम्प्टी रूम्स कहाँ मिलेंगे? हमारे खाली कमरों में मिलेंगे। अब देखिए, ये तो ओवरऑल बात हुई, लेकिन अगर हम इन लाइंस की फिलोसॉफिकल इसको देखें तो वो कहना चाह रहे हैं कि जो योग समाधि है, योग समाधि में एक क्षण में आत्मदर्शन से हम ईश्वर प्रेम और निर्भीकता को प्राप्त कर सकते हैं और जिसके प्रभाव को एक पूरे युग का वैज्ञानिक तर्क नकार नहीं सकता। हमारी इसी आत्मदर्शन से और इसी आत्मदर्शन के द्वारा हम यह भी सिद्ध कर सकते हैं कि हमारी आत्माएं जो हैं वो अतीत में थी, आज भी हैं और हमेशा बनी रहेंगी। और हमारे जो शोक संदेश हैं या हमारे जो एम्प्टी रूम्स हैं, मकड़ी के जालों से अटे हुए हमारे जो कमरे हैं या सीलबंद हमारी जो वसीयतें हैं, उन वसीयतों में जो दुबके हुए वकील हैं उनके बारिशों के सामने जब वो खाली कमरों में वसीयतें तोड़ी जाएंगी तो हमारी आत्माओं के अस्तित्व के यथार्थ को इन चीज़ों से सिद्ध नहीं किया जा सकता। क्लियर फ्रेंड्स? थोड़ा टफ लग रहा होगा आपको, फिलोसॉफिकल है, चलिए, लेकिन ऐसा नहीं है, पोएम समझ में आ रही होगी। और आगे दूसरा दा, और दूसरे इस दा का मतलब है दयाद्वाम। दयाद्वाम यानी दया। Clear? I have heard the key turn in the door once and turn on once only we think of the key each in his prison. Thinking of the key each confirms a prison. कह रहा जैसा उसने सुना है कि जो दया है, दयाद्वाम यानी जो दया है, दया ही वो की है, वो कुंजी है, वो चाबी है जो अच्छे और उच्च जीवन के द्वार के जो ताले हैं उनको खोल देती है। अगर दया ना होगी तो जो उच्च जीवन है हमारा, उसका जो दरवाज़ा है वो नहीं खुलेगा। यानी टायरिसिस ये कहना चाह रहा है अपने भौतिकवादी मित्र से कि वो अच्छे और उच्च जीवन के द्वार में दया के माध्यम से प्रवेश करे। क्लियर? और जो दया है ये ही अतीत में ईसाई धर्म का मुख्य द्वार था। और अपने भौतिकवादी धर्म को छोड़कर, यानी जो भौतिकवादी व्यक्ति है उसको भौतिकवादी धर्म को छोड़कर हमेशा दया द्वार के माध्यम से ईश्वर में प्रविष्ट हो जाना चाहिए, अपने धर्म में प्रविष्ट हो जाना चाहिए।
क्लियर? और जो अपनी प्रिजन है, कैसी प्रिजन है? जो खुदगर्जी की प्रिजन है, यानी हमारी जो अपनी, अपने स्वार्थ की जो काल कोठरी है, जेल है, उसमें हम पड़े हुए हैं। जबकि हम में से प्रत्येक व्यक्ति हम ऐसी कुंजी प्राप्त कर सकता है, ऐसी की प्राप्त कर सकता है जो उन जेल कोठरियों से हमें क्या कर सकती है, हमें मुक्त कर सकती है। क्लियर फ्रेंड्स? क्लियर है लाइन कि I have heard the key turn in the door once, कि जो दरवाज़ा खोल सकती है एक बार, and turn only once. We think of the key, हमें उस की के बारे में हम सोचे, ईच इन हिज प्रिजन, जो अपनी हम जेल कोठरी में हम प्रत्येक व्यक्ति पड़ा हुआ है, थिंकिंग ऑफ द की, उस चाबी के बारे में सोचे, यानी वो दया रूपी जो चाबी है, each confirms a prison only at nightfall ethereal rumours. और ये जो हमारी कुंजी है, इसकी प्राप्ति केवल अपने स्वार्थ के लिए हम जब कोई व्यक्ति करना चाहता है तो वो अपनी जो खुदगर्जी की जेल है उसको अपने लिए और मजबूत कर देता है। और कोई व्यक्ति अपने सारे जीवन स्वार्थ की जो जेल है उसमें रह चुका है तो उसकी आत्मा टूटे हुए क्या कैरेक्टर आगे यूज़ करता है, एक कोरियोलेनस। देखिए कैरेक्टर विलियम शेक्सपियर का इसी नाम का एक कैरेक्टर है कोरियोलेनस। कोरियोलेनस के समान हमारी आत्मा हो जाती है। यानी जब कोई व्यक्ति अपने सारे जीवन स्वार्थ की जेल में रह चुका है तब उसकी आत्मा कोरियोलेनस के समान हो जाती है और वो टूटा हुआ अपने आप को महसूस करता है। क्लियर? अर्थात उसकी जो इंद्रियों में उसकी संपूर्ण जो दिव्य इंद्रियां हैं उनमें प्रविष्ट होकर उसकी वासना द्वारा उत्पन्न किए गए उन मानसिक चित्रों की ओर संकेत करती है जिसमें भावी जीवन में जाकर उसको रहना है। और मृत्युशैया पर पड़े हुए जीवन में आत्मा उस शरीर के अंत समय में उसको जब देखती है। क्लियर हो फ्रेंड्स? और आगे क्या कहते हैं देखिए, आगे फिर तीसरा दा और दमियत, दमयता। दमयता का मतलब होता है योग विद्या द्वारा निज इंद्रियों को, मस्तिष्क को और शरीर को नियंत्रित करना। तो टायरेसिस आगे कह रहा है कि the boat responded gaily to the hand expert with sail and oar, the sea was calm, your heart would have responded. और कह रहा टायरेसिस कहता है कि उसने सुना है कि अतीत में जीवन के महासागर में एक योगी का शरीर और दिमाग रूपी जो नाव है, जो सेल है और ओर है, कैसी? शरीर रूपी और दिमाग रूपी जो नाव है वो भली प्रकार चला करती थी यदि उस योगी का अपने दिमाग, इंद्री और शरीर पर नियंत्रण होता था। क्लियर? तो उसके जो मस्तिष्क का सागर है, यानी जो हमारा माइंड है, वो भी क्या था? शांत रहता था। यहाँ सागर देखिए, सी दिख रहा है, लेकिन सी क्या है? मस्तिष्क रूपी एक सागर है, वो शांत रहता था। Your heart would have responded gaily when invited, beating obedient to controlling hands. और आगे कहते हैं कि उसके मस्तिष्क का सागर शांत रहता था। और फिर भौतिकवादी को निज कल्पना में संबोधित करते हुए टायरेसियस कहता है कि यदि उसने पहले योग समाधि के माध्यम से अपनी आत्मा का दर्शन करने का प्रयास किया होता तो उसकी आत्मा उसकी नियंत्रणकारी योगिक शक्तियों को आज्ञानुसार धकेलते हुए समाधि में उसे दर्शन देने का नियंत्रण बड़ी प्रसन्नता के साथ, यानी गेली प्रसन्नता के साथ स्वीकार करती। क्लियर फ्रेंड्स? देखिए ओवरऑल कहें लाइंस में तो इन तीन लाइन में ऑथर क्या बता रहे हैं, वो कह रहे हैं कि बिल्कुल नियंत्रण, दमियत यानी नियंत्रण, नाव ने विशेषज्ञ हाथों में जिस तरह नाव चलती है और एक एक्सपर्ट के हाथ में चलती है, तो उसी तरह आपको भी अपने मन पे नियंत्रण करना है, अपनी जो भौतिक शरीर है उस पे नियंत्रण करना है, अपनी इंद्रियों पे नियंत्रण करना है, यानी इंद्रिय, मस्तिष्क और संपूर्ण शरीर पर आपको नियंत्रण कर लेना है। और उसका एक ही माध्यम है, वो है आपके पास योग। Clear? I sat upon the shore fishing with the arid plain behind me, shall I at least set my lands in order? अब देखिए वहाँ कह रहे हैं इलियट, क्या कहते हैं कि वह बंजर देश के एक भौतिकवादी दार्शनिक सिद्धांत को ठुकराकर अभी कुछ समय पहले वो बैठा हुआ सोच रहा था। और सोच क्या रहा था? सोच रहा था कि जो मेरा आध्यात्मिक पतन है उसकी वर्तमान स्थिति में जीवन के लिए कोई आध्यात्मिक मार्ग कैसे तलाशा जाए। और अपनी आत्मा से उसने पूछा जो गिर-, गर्त में जा रही है, गिरती जा रही है, क्या उसके लिए उचित नहीं होगा कि जीवन को कम से कम आध्यात्मिक अवस्था में रखे? तभी तीन जो पैसेज हैं, जो तीन पद्यांश हैं, तीन लाइन है, उसके मस्तिष्क में उभरती है और कुछ जवाब उसको दिखाई पड़ता है, सुनाई पड़ता है। कब सुनाई पड़ता है? जब वो एक तट पे बैठे हुए हैं। क्लियर?
क्या सुनाई पड़ता है? देखिए, London Bridge is falling down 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 falling, और ये तीन लाइनें ऑथर को यहाँ दिखाई देती हैं, तीन सुनाई पड़ती हैं। क्या है लाइन कि एक तो वो देखते हैं कि जो लंदन का ब्रिज है वो गिरता हुआ उनको महसूस होता है, और ये जो पहली लाइन है फ्रेंड्स, इस लाइन को अगर इसके रेफरेंस की बात करें तो ये जो एक ऑथर रहे हैं डेंटे, डेंटे का एक वर्क था परगेट्रियो, परगेटोरियो से ये एक्सट्रैक्ट लिया गया है, जिसका मतलब है कि प्लीज़ रिमेंबर माई पेन, कृपया मेरी पीड़ा को याद रखना। यानी जो तीन यहाँ उसके मस्तिष्क में, टायरियसिस के मस्तिष्क में तीन लाइनें उभरी, उनमें से ऐसा लगा मानो उसकी जो आत्मा है उस आत्मा का उत्तर वहाँ से मिला हो। तो पहली लाइन का मतलब है कि मेरी पीड़ाओं को याद रखना, प्लीज़ रिमेंबर माई पेन। और ये जो दूसरा रेफरेंस है क्वेडो फॉर्म, जिस आप पढ़ भी नहीं पाएंगे, दूसरी लैंग्वेज में लिखा हुआ है, कि इसका मतलब है, पहले तो इस एक्सट्रैक्ट की बात करने, एक लैटिन पोएम है और पोएम का टाइटल मैं लिख देता हूँ परविगिलियम वेनेरिस। इस पोएम से ये लाइन ली गई है, जिसका मतलब है कि when shall I become a swallow, कि कब मैं एक स्वेलो बनूंगा। क्लियर? और जो तीसरी लाइन है ला प्रिंस वाली, इसका मतलब है कि जो प्रिंस ऑफ एक्वेटाइन है, कि prince of Aquitaine of the ruined tower. और ये जो लाइन है ये एक सोनेट थी एक ऑथर की, जेराल्ड डी नर्वॉल्स, और सोनेट का नाम था एल डेस डी कैडो। इस सोनेट से ये लाइन ली गई है। तो क्या है तीनों का मतलब कि उनका जो रेफरेंस था वो क्या था कि कृपया मेरी पीड़ाओं को याद रखना, दूसरी का मतलब है कि मेरी आवाज़ कब सुनी जाएगी, और फिर तीसरी है, और इसी के बाद एक परामर्श भी ऑथर को मिलता है, और वो क्या परामर्श है कि ओ स्वेलो स्वेलो स्वेलो, यानी मुझे खींचो मुझे खींचो। और कहाँ खींचो, यानी अपना जो श्वास है, श्वास को योग समाधि प्राप्त करने के लिए प्राणायाम विधि से खींचो। क्लियर? और तीसरी जो लाइन है उसका मतलब है कि जो बर्बाद दुर्ग है, दुर्ग वाले एक्विटोन के राजकुमार के भारी शोक की परिस्थिति से बचाने के लिए कुछ योगाभ्यास करो, यानी कुछ सत्कर्म करो।
तो पोएट कह रहे हैं कि इन तीन अपूर्ण संदेशों को उसने अपने हृदय में संभाल के रख लिया और विनाश का कारण बनने वाले अपने सांसारिक सुखों और धन प्राप्त आदि करने की इच्छाओं के समय इन्हें बराबर याद करके वह स्वयं को जो पतन है, जो गर्त है, उसमें गिरने से बचाऊंगा। उसने बचाया। और क्लियर फ्रेंड्स, और अपनी आत्मा से, इसी के साथ साथ क्या कह रहा है कि मैं अपनी आत्मा से कह रहे हैं, देखिए these fragments I have sold against my ruins, why then I will fit you Hieronymo mads again Datta द्वैदाम दमियत शांति शांति शांति। और इन फ्रेगमेंट्स को मैं संभाल के मैंने रख लिया है और मैं अपने आप को जो पतन है, पतन में गिरने से बचाऊंगा और अपनी आत्मा से ये भी वायदा मैंने कर लिया है कि वह भावी जीवन के लिए आवश्यक जो सद्गुण है उनको प्राप्त करने के लिए सत्कर्म करे। और उसे कहते हुए ये अफसोस हो रहा है कि उसकी आत्मा एक बार फिर जो भौतिक सुख है और धन की भूख से पगला गई है। किससे पगला गई है? भौतिक सुख से और धन की भूख से पगला गई है। और उसने अपना आध्यात्मिक जीवन एक बार दत्ता, दम और दमियत से उसको अपना आध्यात्मिक जीवन प्रारंभ करना है और वो शांति शांति शांति, अर्थात ईश्वर हमें दिव्य ज्ञान की ओर हमें मानसिक शांति प्रदान करें। क्लियर? और देखिए एक जो ये रेफरेंस है ये रह गया, why then I will fit you her Hieronymo's mad again. ये जो रेफरेंस है ये आया है फ्रेंड्स थॉमस किड की स्पेनिश ट्रेजेडी से, और इसका मतलब है कि I have promised my soul that I will make it suitable for the next world, कि मैंने अपनी सोल से प्रेयर कर ली है कि मैं इसको अगले संसार के लिए क्या बनाऊंगा, सुटेबल बनाऊंगा। और ये जो कैरेक्टर है, ये जो हारमोनियो है, ये कहाँ है, स्पेनिश ट्रेजेडी का एक कैरेक्टर है। क्लियर फ्रेंड्स? तो आई होप ये जो पूरी पोयम है आपने एंजॉय किया होगा इसको। और चैनल पर पहली बार आए हैं फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें ताकि जो भी लेक्चर चैनल पर अपलोड हो सबसे पहले आप तक पहुंचे। और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। And now thanks for watching this video.